आप सभी का स्वागत है और आज हम लोग बात करेंगे कि देखिए एक चार समय आपका जो है इस साल से यानी कि जो बीए की पढ़ाई होगी वो चार वर्षों की होगी। चार वर्षों मतलब बीए पहले तीन वर्षों का होता था, लेकिन अब से बीए क्या होगा, फोर इयर्स का होगा। और जो कि सेमेस्टर सिस्टम है, that mean आठ सेमेस्टर में आपका एग्जाम होगा। और इस ये जो आपका बीए फोर इयर्स का है, विदेशों में पहले पढ़ाई ये फोर ईयर का ही पढ़ाई आपका होता था और भारत में भी अब इसकी पढ़ाई होगी। और इस सेशन से यानी कि 2023 से लेके जो 26 का सेशन था, तो 23 से लेके आपका 27 का सेशन होगा। और बीए में हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, ज्योग्राफी, ECONOMICS हो, सभी को जो है चार वर्षीय पाठ्यक्रम होगा। और जो इसके बाद जो लोग पीजी करना चाहेंगे तो उसको एक साल में पीजी करके आगे के पीएचडी की पढ़ाई कर सकते हैं। और बहुत ही बेहतरीन सिलेबस तैयार किया जा रहा है बिहार सरकार के द्वारा। और पूरे बिहार में आपका जो है बीए प्रोग्राम का जो सिलेबस एक ही होगा। बच्चों की जो पहले परेशानी होती थी, अलग-अलग विश्वविद्यालय में अलग-अलग सिलेबस होता था, अब ये पूरा सिलेबस एक ही होगा, इसलिए आपके लिए पढ़ना आसान होगा। और किसी भी कंपटीशन बीपीएससी में मेंस वगैरह रखते थे तो उसमें होता था कि हम कौन सी यूनिवर्सिटी का सिलेबस फॉलो करें, तो अब सिलेबस एक ही रहेगा। लगभग पूरे इंडिया में आने वाला कल में पूरे इंडिया में सब सिलेबस एक ही रहेगा, तो आप सभी के लिए पढ़ना आसान होगा। और हमारे यहाँ जो एक मई से जो बैच शुरू हो रहा है वो अब चार वर्षीय कार्यक्रम पे आधारित होगा और इसी हिसाब से स्टडी मटेरियल भी यहाँ से आपको कंपाइल किया हुआ मिलेगा। और ये शायद आपका पहला संस्था होगा जो कि आपको ECONOMICS में नए पाठ्यक्रम के द्वारा अनुसार, नए सिलेबस के अनुसार आपको पूरा स्टडी मटेरियल तैयार किया हुआ मिलेगा, जो कि यहाँ के बच्चों के लिए और बिहार के बच्चों के लिए, पूरे यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट के लिए, सभी के लिए बेनिफिशियल होगा। अभी इसकी शुरुआत एक तारीख से ECONOMICS के लिए हो रहा है और भी जो हमारे क्या ऑनर्स पेपर चलता है वो सभी को जो है नए सिलेबस के हिसाब से आपको स्टडी मटेरियल दिया जाएगा। और इसमें इस सिलेबस में उम्मीद है कि मैथमेटिकल ECONOMICS पर थोड़ा सा ज़्यादा जोर दिया जा रहा है और स्टैटिस्टिक्स पर भी ध्यान दिया जा रहा है और रिसर्च पे भी ध्यान दिया जा रहा है। That means कि आपके लिए एक रिसर्च नया टॉपिक होगा। I am expecting, हम उम्मीद कर रहे हैं कि इस तरह के सिलेबस होगा। और साथ ही साथ ये जो सेमेस्टर सिस्टम है इसमें आपको जो है जो चारों ईयर में उसमें कृषि है, साहित्य है, गणित है, दर्शन की भी पढ़ाई होगी, जिससे स्टूडेंट्स का जो है बौद्धिक क्षमता विकास होगा। जैसे पहले यूपीएससी की तैयारी करते थे विद्यार्थी, वही इथिक्स पढ़ाई करते थे, और अब जो नया सिलेबस कंपाइल किया जा रहा है, जो बनाया जा रहा है, उसमें इथिक्स की पढ़ाई को भी जोड़ा जाएगा, ताकि बच्चों का जो है पढ़ाई के साथ साथ उसकी बौद्धिक विकास हो, उसकी इंटेलेक्चुअल पावर विकास हो, समाज में कैसे वो बिहेव करें, समाज में कैसे जिए, इस तरीके से नए सिलेबस को तैयार किया जा रहा है। तो मैं आपका इसका अपडेट जो है मैं अभी इसका अध्ययन कर रहा हूँ और आजकल में जैसे अपडेट आता है मैं फिर से आपको इसके बारे में बताऊँगा। फिलहाल आप सभी जो ट्वेल्थ पास किए हैं उसको सभी के लिए फोर इयर्स का ही एग्ज़ाम आपका होगा अगले इस साल से। और स्टेट यानी जिस तरह से सीयूटी ले रही एग्ज़ाम, नेक्स्ट ईयर से आपका जो है स्टेट गवर्नमेंट भी कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट लेगी, जिसके बाद ही आपको बीए में एडमिशन होगा। तो जो मेरे लेक्चर सुन रहे हैं, जो मेरी बातें सुन रहे हैं, ध्यान दें कि अगला साल से आपको जो है बिहार में भी एडमिशन लेना है विश्वविद्यालय में तो आपको जो है कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जाम देना होगा स्टेट लेवल का। क्लियर? तो आज यहीं तक, फिर हम लोग मिलते हैं।